अब लेकिन उट पहाड के नीचे आया है 240 सीटे आई है बीजेपी की 63 हार गए इस चुनाओ में तो अब कोईलेशन पार्टमर्स की जबरोत पढ़ रिया बैसाखी पर सरकार चलेगी जदियू ने आज कहा कि अगनी वीर स्कीम समाप्त होनी चाहिए पर पुनरविचार होना चाहिए असलियत ये है कि 73 साल का प्रधान मंतरी 5 साल का समय और मांगरा मोदी की गारंटी तीसरे शब्दों में अपने आप में में बात करते थे मोदी मैं हम मेरा नहीं मोदी बोलते थे अब वो सब खतम है अब एंडिये की बात कर रहे हम की बात कर रहे है लोकतंतर की नहीं यही खुबसूलती है यही ताकत है पिछले 10 साल से नरेंद्र मोदी अपनी मन मर्जी का काम करते थे जब मन आता था तुगला की फर्मान इशू करते थे कभी नोटबंदी करना कभी लॉकडाउन लगा देना एक घंटे की नोटिस पर कभी मजदूरों को पैदल चलवा देना जो मन में आता था वो करते थे समन्वे बहस कराना किसी मुद्धे पर डिसकॉशन करना सामनजस से बठाना यह सब बाते नरेंद्र मोदी जी को न पता है न उनको आती है अब लेकिन उट पहार के नीचे आया है 240 सीटे आई है बीजेपी की 63 हार गए इस चुनाओ में तो अब कोवलेशन पार्टमर्स की जबरूत पढ़ रिया बैसाखी पर सरकार चलेगी और जो बैसा किया है उन्होंने बवाल मचाना शुरू कर दिया है जदियू ने आज कहा कि अगनी वीर स्कीम समाप्त होनी चाहिए इस पर पुनरविचार होना चाहिए ये बात कॉंग्रेस पार्टी राहुल गांधी हमारे नेता लगातार कह रहे है इसी मुद्दे पर हमने चुनाओ भी लड़ा था लोगों के पास भी लेकर गए थे हजारों लाखों बच्चे जो आर्मी में जाना चाहते हैं लेकिन अगनी वीर के खिलाफ है वो हमारे साथ भी जुड़े असलियत ये है कि 73 साल का प्रधान मंतरी 5 साल का समय और मांग रहा था और 21 साल के लड़के को बोला थो तुम रेटायर होके घर चले जाओ खेर तो इस मांग के बाद देखते हैं मोदी जी क्या करते हैं ये पहली मांग तो है नहीं जदि उन्हें कास सेंसिस की भी जातिगत जनगरला की भी बात उठाई है तो मोदी जी का जो आदत पड़ी हुई थी अपनी मनमर्जी करने की अपने तुगलकी फर्मान चलाने की एक अकेला सब पर भारी अब खीचे जाएंगे हर डिरेक्शन में और उनका टेस्ट ये है क कि वो कितना समन्वे बिठा पाते हैं वो कितना सम्मान कर पाते हैं वो कितना सामंजस से बिठा पाते हैं क्योंकि नरेंदर मोदी जी तो अपने फ्रेम में ही लोगों को नहीं आने लेते थे एक अकेली फोटो आती थी अब कल से मैं देख रहे हूं जितनी भी फोटो आ रह अब वो सब खतम है, अब एंडिये की बात कर रहे हैं, हम की बात कर रहे हैं, लोकतंतर की ना यही खुबसुलती है, यही ताकत है, बड़ों की हेकड़ी निकालता है, लेकिन मुद्दों पर वापस आती हूँ, और मुद्दा है अगनीवीर का, और अगनीवीर एक ऐसी स्कीम हैं, जिससे सेना का मनोगल तूटता है, उनका पराक्रम तूटता है, और ऐसी युवा विरुधी, ऐसी सेना का पराक्रम और शौरिका खिलवार करने वाली योजना का, कोई जगे नहीं है, उसको तुरंट स्क्राप करना चाहिए, मोदी जी के अंदर अगर जरा सा भी सेंस होगा तो वो करेंगे, और अगर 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 नहीं उनका करने का मन होगा, तो उनके ऐलाइज उनका हाथ पकड़के उनसे कराएंगे, शाबाश हिंदुस्तान, बड़े बड़े ताला शाहों को सबक सिखाया है आपने,